अमेठी जिले के संग्राम पूर ब्लाक में बने अधिकांस सोचालियों का उप्योग नहीं हो पा रहा है इसके पीछे कारण यह है कि वहां सोचालियों को बना तो दिया गया है मगर उन पर ताला लगा दिया गया है जिसके चलते ग्रामेड आज भी खेतों और थोड़े बहुत जो जुर्मुट बचे हैं उन जुर्मुटों के पीछे जाकर शौज करने के लिए मजबूर है कुल मिलाकर स्वक्षता मिशन को डिबबा और लोटा आज भी आँख दिखा रहे हैं देखिए इस पर अमेठी से हमारे ब्यूरो चीफ आशिस सिंग की ये खास रिपोर्ट सौचालियों के लिए सरकार समय समय पर पैसे जारी करती रही गाओं में सौचाले बनाएगे ताकि लोग सुरक्षित तरीके से स्वस्च और स्वस्च रह जगें लेकिन अब आलम यह है कि गाउं में बने इन सौचालियों में ताले लटके हुए दिखाई दे रहे हैं और लोग बाहर ही शौच करने पर मद्धूर हो ऐसे में सक्षता मिशन की धज्जियां उड़ती हुई साफ साफ दिखाई दे रहे हैं यह संग्रामपुर बलाक के 28 आएंगे क्यों विश्वास नहीं होता ना तो चलिए आईए यह सामने से बुड़े बाबा आ रहे हैं इन से पूंच लेते हैं कि आपके गाउं में सौचालियों की क्या हालत पर्मा कहां घर है आपका मोगरिया में गाउं सभा कों सी है गंगापुर में यह क्या चालू है इसमें आप सब सौच जाते हैं नहीं अभी तर चालू नहीं तो आप सब सौच कहां जाते हैं अभी तो आप सब सौच कहां जाते हैं अभी जिनके पास गाउं में सौच आले नहीं है वो कहां जाते हैं तो इसका लाब मिल पा रहा है आपको नहीं मिल पा रहा है इस जो बन इसका लाब ग्राम सभा के लोगों को मिल पा रहा है और बन के तयार है नहीं हुआ तो आप सब कैसे जो जिनके पास साउचाले नहीं है कहां जाते हैं हम लोग फेत में जाते हैं कॉल अ यहां पर कोई करम चारी जो की और गया होंगे वह आते जाते हैं कोई खोल के नहीं खोल्ते नहीं कोई ऐसं नहीं जावियों हो कहां Garam